Hello friends, this is Wajdan from Multan. तो कैसे हैं आप? आज का जो हमारा टॉपिक है वो है human rights. Human rights basically human rights law जो है, या इसको I H R L भी कहते हैं, hrl भी कहते हैं, international human rights law, human rights law, ये बेसिकली international law की एक ब्रांच है। और ये कहा जाता है कि international law की बहुत सारी ब्रांचेज हैं जिनमें human rights law, international humanitarian law, international refugee law, international sea law, ये बहुत सारी इसकी ब्रांचेज हैं। बहरहाल ये एक ऐसी ब्रांच है international law की जो कि आज वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा ग्रो कर रही है, सबसे ज़्यादा डेवलप हो रही है, यूनाइटेड नेशन सबसे ज़्यादा इसके ऊपर काम कर रहा है। तो इत, इस एक वीडियो के अंदर human rights के टॉपिक को इन डिटेल लेकर चलना इंतहाई मुश्किल काम है। इसको समराइज़ करना भी एक बहुत मुश्किल काम है क्योंकि ये इतनी वास्ट फील्ड है। इसकी अगर हम सिर्फ एक कन्वेंशन के ऊपर, एक डिक्लेरेशन के, एक आर्टिकल के ऊपर भी अगर हम बात करें तो घंटों की डिस्कशन हो सकती है। लिहाजा मैं कोशिश करूँगा कि मैं आज आपसे एक बेसिक लेवल की इंफॉर्मेशन शेयर करूँ, ना कि मैं एडवांस लेवल पर जाकर शेयर करूं, क्योंकि human rights law के ऊपर पूरा का पूरा एल एल एम और पी एच डीज़ हो रही हैं और मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो इस पर एल एल एम कर रहे हैं। लिहाजा मैं इस पर आपको इन डिटेल एडवांस तो नहीं चीज़ें बता सकूंगा, मैं एक बेसिक लेवल की जो इन्फॉर्मेशन है, नॉलेज है, वो मैं आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले अगर मैं human rights के कॉन्सेप्ट की बात करूं तो इसका कॉन्सेप्ट ये है कि rights which every human being possess by virtue of being human, यानी कि ये वो rights हैं जो कि एक इंसान पोजेस करता है सिर्फ इसलिए कि वो इंसान है, इसलिए नहीं कि वो किसी मुल्क का नेशनल है, इसलिए नहीं कि वो किसी एक ख़ास रिलीजन से ताल्लुक़ रखता है, इसलिए नहीं कि वो काला है या गोरा है, इसलिए नहीं कि वो किसी एक रेस से ताल्लुक़ रखता है या किसी एथनिसिटी से ताल्लुक़ रखता है, सिर्फ इसलिए कि वो human है। यानी कि आप ये राइट इसलिए पोजेस कर रहे हैं क्योंकि आप human हैं। अब human कौन है ये तो हमें सबको पता है, वी ऑल are human, जिनको अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात भी कहा है। तो अब human rights की डिटेल में जाने से पहले इस डिस्कशन की मैं आ, मेरी वैसे तो एक इंडिपेंडेंट वीडियो है पूरी rights के ऊपर, डेफिनेशन ऑफ राइट या what is right. मैं सबसे पहले आपको थोड़ा सा राइट के बारे में बताता हूँ कि what is right. Right जो है बेसिकली राइट की जो डेफिनेशन है एग्जैक्टली बहुत सारे ऑथर्स ने इसको अलग तरीके से डिफाइन किया, लेकिन मैं एक आसान सी डेफिनेशन अक्सर शेयर करता हूँ। Definition of right is basically right is an interest, right is an interest which is recognized and protected by law.
सबसे पहले जो राइट है ये एक इंटरेस्ट है और ये इंटरेस्ट जो है रिकॉग्नाइज भी है और प्रोटेक्टेड भी है बाय the law. अब सबसे पहले सवाल यह है कि इंटरेस्ट क्या होता है। इंटरेस्ट कहते हैं acquisition of benefit and repulsion of loss, यानी कि जिस चीज़ से आपको फ़ायदा हो और आपको नुकसान ना हो, that is your interest. हम अक्सर कहते हैं I am interested in this something, तो इसका मतलब क्या है कि हमें इससे फ़ायदा है, हमें इससे नुकसान नहीं है। यानी कि राइट सबसे पहले क्या हो गया, that is your benefit. उसके बाद ये ऐसा बेनिफिट है जो कि law ने रिकॉग्नाइज कर दिया है, यानी कि इसको आइडेंटिफाई कर दिया है। उसके बाद फिर उसको प्रोटेक्शन भी दिया है। प्रोटेक्शन बाय law हो सकती है, बाय एग्जीक्यूटिव एनफोर्समेंट हो सकती है। तो अब law कौन सा, इस पे डिफरेंट अप्रोचेज हैं। नेचुरल law वाले तो ये कहते हैं कि ये वो कानून है जो कि किसी लेजिस्लेटिव बॉडी ने नहीं बनाया, किसी स्टैट्यूट ने नहीं बनाया, बल्कि ये तो बाय नेचर जो है ये rights आपको दिए गए हैं law के थ्रू। जो कि जबकि पॉजिटिव law वाले जो हैं वो ये कहते हैं कि this is purely based on the legislation, यानी कि मैन मेड law है। खैर, राइट को समझने का आसान सा तरीका यह है कि ये एक बेनिफिट है जो कि आपको आपके जो कि रिकॉग्नाइज्ड भी है और प्रोटेक्टेड भी है बाय the law. इसके बाद अगर मैं इसकी नेचर की बात करूं, नेचर ऑफ human rights की, तो इसकी नेचर के बारे में कहते हैं कि this is inherent in nature. Inherent का मतलब क्या होता है? इनहेरेंट का मतलब होता है जो कि आपने किसी और से डिराइव नहीं किया, खुद से डिराइव हुआ है या क्रिएटर ने आपको दिया है। इसके बारे में कहते हैं कि human rights जो है, this is not given by your legislature, this is given to you by the creator. जिसने आपको पैदा किया उसने आपको ये राइट दिया है। ये राइट आपको किसी स्टैट्यूटरी बॉडी ने नहीं दिया, किसी आपको एक लेजिस्लेटिव बॉडी ने नहीं दिया, किसी स्टैट्यूट ने नहीं दिया, ये बल्कि आपको क्रिएटर ने दिया है। इनहेरेंट का मतलब होता है परमानेंट इन नेचर, या फिर एक, या फिर जो कि आपने खुद से डिराइव किया हो। इसके बाद इसकी नेचर के बारे में कहते हैं कि this is universal in nature. Universal का मतलब यह है कि ये तमाम दुनिया के लिए एक है। human rights दुनिया में सबके लिए सेम है, यानी कि ये नहीं है कि अगर human rights एशिया के लोगों के लिए डिफरेंट होंगे और अफ्रीका की जो अवाम है उसके लिए डिफरेंट होंगे या अमेरिका के लिए डिफरेंट होंगे, ये पूरी दुनिया के लिए जो है यूनिवर्सल हैं। इसके अलावा अगर हम इसकी एक और नेचर की बात करें तो they are inalienable, ये ट्रांसफरेबल नहीं होते, ये आपके पास हैं, यानी कि अगर आप कहें कि जी मेरा ज़िंदगी का हक है, मेरी लिबर्टी का हक है, तो आप ये ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, ये आपका अपना हक है। There are some rights which can be transferred like property rights, but generally ये कहा जाता है कि they are inalienable. इसके अलावा इसको कहते हैं इनडिविजिबल, यानी कि ये डिवाइड नहीं हो सकता। तो ये तो है human rights की नेचर। और इसके बारे में जो एक सबसे ख़ास बात है वो ये कही जाती है कि they are natural rights. Natural rights का मतलब है कि ये ये बाय नेचर आपको दिए गए हैं, ये किसी लेजिस्लेटिव बॉडी ने प्रोड्यूस नहीं किए। ये इसकी एक ख़ास नेचर के ऊपर डिस्कशन की जाती है human rights के हवाले से। अगर मैं इसकी काइंड्स की बात करूं तो बेशुमार काइंड्स हैं इसकी, लेकिन मैं यहाँ पर मेजर काइंड्स डिस्कस करूंगा, जिनमें सबसे पहले आ जाती है इटसेल्फ human rights, कि जी ये human rights जो हैं यूनिवर्सल rights हैं। इसके अलावा फंडामेंटल rights जो कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन ने आपको दे दिए, फिर सिविल एंड पॉलिटिकल rights, आपकी ज़िंदगी, आपकी लिबर्टी, आपकी रेजिडेंस के हवाले से, फिर आपके economic and social cultural rights के आपकी एम्प्लॉयमेंट का, आपकी एजुकेशन का, आपकी हाइजीनिक फूड का, ये सारे आपके economic, social and cultural rights में आ जाते हैं। इसके अलावा बेसिक rights आ जाते हैं। बेसिक rights के ये जिसके बारे में दुनिया ये कहती है कि तीन बेसिक rights हैं आपकी लाइफ, लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी, कि ये तीन आपके बेसिक rights हैं। तो अगर काइंड्स इटसेल्फ इसकी और भी बहुत सारी हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको ब्रीफली इसकी काइंड्स बता रहा हूँ, इतनी मेजर uh, जो इसकी डिवीजन है उसमें नहीं जा रहा। अदरवाइज़ uh, मैं इंशाल्लाह फ्यूचर में एक इस पर वीडियो बनाऊंगा लीगल rights की काइंड्स के ऊपर, जिसमें बहुत सारी काइंड्स आ जाती हैं, परफेक्ट राइट, इम्परफेक्ट राइट, और भी बहुत सारी काइंड्स हैं। खैर इससे जो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है वो है origin and development. Origin and development में बहुत सारे ऑथर्स ने डिफरेंट तरीके से इसको बताया, तो मैं इसको बड़ा ब्रीफली आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले तो जो रोमन स्टेट्स हैं, रोमन स्टेट्स ने किस तरह से human rights को स्टार्ट की, कहते हैं कि आज एविडेंस जो है वो रोमन स्टेट्स के जो एविडेंस हैं वो हमारे पास मौजूद हैं, जिसमें लगता है कि human rights सबसे पहले इन्होंने दिए, जिसमें ये कहा जाता था कि ना उनके दो तरह के कवानीन होते थे, जस सिविलाई एंड जस जेंटियम। जस सिविलाई होते थे rights of the Roman citizens and jus gentium होते थे rights of the non citizens of the Romans, यानी कि अपने शहरियों के लिए जो थे वो थे जस सिविलाई, और जो अपने शहरियों के अलावा जो लोग थे जो उनके पास आते थे उसको कहते हैं jus gentium. Jus gentium international law का दूसरा नाम भी कहा जाता था, क्योंकि ये जाहिर सी बात है नॉन नेशनल्स के से डील करता था। तो ये कहा जाता है कि आज जो एविडेंस मौजूद है इसकी हिस्ट्री का, ओरिजिन का, वो यही है कि सबसे पहले जो human rights हैं वो जो हैं रोमन स्टेट्स ने दिए जस सिविलाई और जस जेंटियम की शक्ल में, कि अपने rights को, अपने सिटीजन्स को rights दिए और नॉन सिटीजन्स को भी rights प्रोवाइड किए। इसके बाद मैं अगर इस्लामिक रिलीजन के ऊपर आऊँ तो इस्लामिक रिलीजन जो है इसमें हमारा जो last sermon of holy prophet है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, खुतबा हज्जतुल विदा जिसे हम कहते हैं, उसके अंदर उन्होंने बात की थी कि किसी काले को किसी गोरे पर, किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फोकियत हासिल नहीं है, यानी कि इक्वालिटी की बात हुई थी। और आज ये कहा जाता है कि जो यूनाइटेड नेशंस की जब फॉर्मेशन रख रहे थे या यूडीएचआर की, तो उस time पर इसको भी कोट किया गया था कि इस्लाम इस्लाम जो है इसकी भी एक ये एक बेसिक डॉक्यूमेंट समझी जाती है जिसमें इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट दिया गया था, equality among the persons, not the Muslims, यानी कि तमाम लोगों में। तो अब इस्लाम के बाद अगर हम देखें तो एक मेजर डॉक्यूमेंट हमारे पास आती है मैग्ना कार्टा। मैग्ना कार्टा 1215, जिसके अंदर एक बहुत अहम राइट दिया गया था। वहाँ के लोगों की डिमांड ये थी कि no representation, no taxation without representation. No taxation without representation का मतलब ये है कि हम टैक्स नहीं देंगे जब तक कि हमें रिप्रेजेंट करने का मौका नहीं दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि वहाँ के लोगों को ये, वहाँ जो इंग्लैंड के लोग थे उन्होंने किंग से ये फरियाद की कि जनाब अगर आप हमारे से टैक्स कलेक्ट करते हैं तो हमें रिप्रेजेंट होने का भी मौका दिया जाए। और रिप्रेजेंटेशन का मतलब क्या था बेसिकली, वो ये था कि हमारे rights को रिकॉग्नाइज किया जाए, जिनमें सबसे अहम जो सिविल एंड पॉलिटिकल rights आते थे कि उनको राइट टू वोट दिया जाए, उनको राइट टू कंटेस्ट जो इलेक्शंस हैं वो दिया जाए। तो ये एक बहुत अहम डॉक्यूमेंट, एक बहुत अहम डेवलपमेंट समझी जाती है मिडल एजेस में human rights के हवाले से। इसके बाद बिल of rights 1689 एक बहुत अहम डॉक्यूमेंट समझी जाती है इंग्लैंड के हवाले से, जिसमें किंग ने बहुत सारे जो सिविल एंड पॉलिटिकल rights थे वो अपने शहरियों को दिए और बाकायदा एक इनहेरिटेंस of the legacy जो है किंग की और क्वीन की वो उसमें डिफाइंड की। तो ये भी एक बड़ी अहम डॉक्यूमेंट है origin and development of human rights में। इसके बाद आ जाते हैं अमेरिकन रेवोल्यूशन। अमेरिकन रेवोल्यूशन 1776 के अंदर एक डिक्लेरेशन दिया गया था, डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस, क्योंकि अमेरिका जो है ये कॉलोनी थी ब्रिटिश की, जैसे subcontinent was the colony of British, तो इसी तरह से अमेरिका भी एक कॉलोनी थी। तो उन्होंने ब्रिटिशर से अलग होने के लिए जो है ये डिक्लेरेशन दिया। ये थॉमस जेफरसन ने ये इसको ड्राफ्ट किया था इस डिक्लेरेशन को, और इसके अंदर उन्होंने अपनी जो बेसिक rights हैं इंसान के, जिसमें उन्होंने डिमांड की थी life, liberty, property and pursuit of happiness, इसको जो है उन्होंने डिमांड किया था कि हमें हम ये क्लेम करते हैं और हम ये लेके रहेंगे। और उसके बाद फिर अमेरिकन इंडिपेंडेंस हमारे सामने आती है। इसी तरह से जो नेक्स्ट है वो है फ्रेंच रेवोल्यूशन। फ्रेंच रेवोल्यूशन में एक सबसे जो मोमेंटम time था, जिसमें एक ऐसे चीज़ जिस time पर वो फ्रेंच रेवोल्यूशन जो है वो बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही थी, ग्रोथ जिसकी हो रही थी, वो है 1791, जिसके अंदर एक डिक्लेरेशन दिया गया, declaration of rights of men and citizens. ये एक ऐसा डिक्लेरेशन था जिसके अंदर फ्रांस के जो लोग हैं उन्होंने बहुत सारे इनएलियनेबल rights जो हैं वो डेवलप किए और एक ड्राफ्ट के अंदर तैयार किए और फ्रांस के किंग से डिमांड किए। इसमें बहुत सारी अप्रोचेज जो हैं वो उसमें इकोनॉमिक rights की हैं जो कि मांगी गई किंग से। और इसके अलावा उस time पर एक बहुत अहम थ्योरी चल रही थी, लाइजर्स फेयर थ्योरी, जो कि इकोनॉमिक राइट से डील करती थी।
और इसके बाद अगर हम एक मेजर डेवलपमेंट देखें तो वो हमारे सामने आती है अटलांटिक चार्टर, जिसकी जो कि बुनियाद बनी, जो जो कि एक बेसिक डॉक्यूमेंट समझी जाती है un चार्टर के हवाले से, यानी कि UN charter basically. UN charter जो है उसमें जो उसका प्रियम्बल है, प्रियम्बल के अंदर लिखा we the people of the United Nations, यानी कि उसमें ये नहीं कहा गया कि हम अमेरिकन, हम ब्रिटिशर्स या हम हम, हम स्टेट्स स्टेट्स का वर्ड यूज़ नहीं किया गया, कहा गया वी द पीपल, यानी कि हम लोगों के लिए एस्टेब्लिश की जा रही है। और उसके अंदर बार बार यूनाइटेड नेशंस के चार्टर के अंदर respect and protection of human rights की बात हुई है और human rights का इटसेल्फ एक पूरा organ economic and social council, इसके ऊपर मेरी एक इंडिपेंडेंट वीडियो भी है। इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल का जो मेजर काम था वो था प्रोटेक्शन ऑफ human rights, और इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल ने जैसे एस्टेब्लिश हुई तो उसके फ़ौरन बाद अपनी एक human rights कमीशन भी बनाया, जिस पर आज वो कन्वर्ट होकर human rights काउंसिल बन चुका है और वो काम कर रहा है। तो इसके बाद 1945 में जब un चार्टर के बाद की अगर हम डेवलपमेंट की बात करें तो वो आ जाती है, इसको कहते हैं international bill of rights. International bill of rights के अंदर चार मेजर डॉक्यूमेंट्स आती हैं। Number one is UDHR, universal declaration of human rights 1948, और उसके बाद आ जाते हैं ICCPR, international covenant on civil and political rights, फिर ICESCR, international covenant on economic social and cultural rights, और उसके बाद ऑप्शनल प्रोटोकॉल ऑफ ICCPR, यानी कि ये इंडिविजुअल कंप्लेंट सिस्टम है ऑप्शनल प्रोटोकॉल ऑफ ICCPR के अंदर। ये चार डॉक्यूमेंट्स ऐसी हैं जिसको international बिल ऑफ rights आज कहा जाता है। ये समझी जाती हैं कि ये डेवलपमेंट जो कि रोमन रोमन सिटीजन से स्टार्ट हुई थी, जस सिविलाए जस जेंटियम, ये 300 बिफोर क्राइस्ट है, और आज 1970s 80s तक जो है ये डेवलपमेंट इतनी ज़्यादा हो चुकी है। और उसके बाद बेशुमार human rights ट्रीटीज़ हैं जिसमें अहम जो हैं यही I C C P R, I C S R, CAT, C R C और बहुत सारी इस तरह की जो ट्रीटीज़ हैं वो human rights के ऊपर डेवलप, human rights को डेवलप कर रही हैं। अगर मैं इसकी प्रोटेक्शन की बात करूं तो इसमें दो तरह की मेजर प्रोटेक्शंस हमारे सामने आती हैं। एक आती है international प्रोटेक्शन और एक है नेशनल प्रोटेक्शन। सबसे पहले international प्रोटेक्शन आपको बताता हूं कि international प्रोटेक्शन किस तरह से है। सबसे पहले तो यूनाइटेड नेशंस ने इटसेल्फ, जैसा कि मैंने बताया, अपना एक पूरा organ economic and social council जो है वो एस्टेब्लिश किया और इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल को ये जिम्मेदारी दी कि वो human rights के ऊपर काम करेगा। और उन्होंने इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल ने सबसे पहले जो है वो human rights कमीशन बनाया 1946 में, जिसको ये कहा गया कि वो human rights की ट्रीटीज़ ड्राफ्ट करेगा और international थीम्स क्रिएट करेगा human rights की प्रोटेक्शन के हवाले से, उनकी ऑब्जर्वेंस के हवाले से। और फिर 2006 के अंदर वही जो एक कमीशन था वो काउंसिल बन गया, जिसको आज human rights काउंसिल कहते हैं, और ये एक इंडिपेंडेंट इसमें एक इदारा बना दिया गया यूनाइटेड नेशंस का, और ये इसके अब 47 मेंबर्स हैं और ये एक बहुत अच्छे तरीके से अपनी ड्यूटीज़ परफॉर्म कर रहा है। इस जो human rights काउंसिल है, ये human rights काउंसिल जो है इसने इसने एक सिस्टम डेवलप किया जिसको हम यूपीआर कहते हैं, universal periodic review. Universal periodic review जो है ये एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर हर पाँच साल बाद स्टेट्स को बुलाया जाता है, स्टेट की बारी आती है। 2008 के अंदर ये स्टार्ट हुआ था और तब से ये चल रहा है। इसमें हर पाँच साल बाद एक स्टेट की बारी आती है और उनसे पूछा जाता है कि आपने जो ट्रीटीज़ अभी तक रेटिफाई की हैं, आपने अपनी स्टेट के अंदर उनको कितना एक इम्प्लीमेंट किया है। यानी कि पाकिस्तान ने फॉर एग्जांपल अगर 10 ट्रीटीज़ रेटिफाई की हैं तो पाकिस्तान से हर ट्रीटी के हर हर आर्टिकल के ऊपर डिस्कशन क्वेश्चंस किए जाएंगे कि आपने इनको अपनी स्टेट के अंदर कैसे इंप्लीमेंट किया। इसके अंदर रिपोर्टिंग सिस्टम होता है, स्टेट से भी रिपोर्ट मांगी जाती है और जो एनजीओज हैं उनसे भी रिपोर्ट्स मांगी जाती हैं और वो बताती हैं कि कितनी एक इम्प्लीमेंटेशन हो रही है human rights की। इसके अलावा ट्रीटी बॉडीज़ हैं international, हर ट्रीटी की आई सी सी पी आर, आई सी ई एस आर जो ट्रीटी बॉडीज़ हैं वो भी इसके ऊपर काम कर रही हैं। और वो किस तरह से काम कर रही हैं, वो वो हर ट्रीटी के हवाले से, फॉर एग्जांपल अगर मैं कैट की बात करूं, कन्वेंशन अगेंस्ट टॉर्चर 1989, तो उसके अगर जितने भी आर्टिकल्स हैं उन आर्टिकल्स के ऊपर क्वेश्चन आंसर किया जाता है स्टेट से after every few years, two years, three years, four years, हर ट्रीटी में वेरी करता है। वो पूछते हैं कि आपने इस पर्टिकुलर ट्रीटी को अपनी स्टेट में कैसे इंप्लीमेंट किया है। इसके अलावा अगर मैं नेशनल प्रोटेक्शन की बात करूं तो नेशनल प्रोटेक्शन में सबसे पहले तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है। कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 199 जो है वो एक बहुत एनफोर्सिंग राइट जिसको हम कहते हैं, ये हमारा हमारे जो फंडामेंटल rights हैं उनको एनफोर्स करवाने के लिए। इसी तरह से वन आर्टिकल 184 जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जुरिस्डिक्शन है, 184 थ्री और 199 ये दो मेजर आर्टिकल समझे जाते हैं जिनके थ्रू आप human rights क्लेम कर सकते हैं अपने। अब human rights को फंडामेंटल rights हमारे आइन ने बना दिया, यानी कि वो human rights जो इंटरनेशनली डेवलप्ड हैं, पाकिस्तान के आर्टिकल 8 से आर्टिकल 28 तक जो है वो इनको इंश्राइन कर दिया गया। आर्टिकल 8 को अम्ब्रेला क्लॉज कहते हैं, यानी कि कोई भी ऐसा राइट, कोई भी ऐसा कानून जो कि human rights के अगेंस्ट बनाया जाएगा, कोई भी ऐसा कानून जो कि human rights के अगेंस्ट बनाया जाएगा, human rights वो जो आर्टिकल 9 टू 28 मेंशन है, यानी कि फंडामेंटल rights, तो वो कानून भी नल एंड वॉइड डिक्लेयर हो जाएगा। ये हमारा आर्टिकल 8 कहता है। और इसके अलावा अगर आर्टिकल 9 टू आर्टिकल 28 कोई भी आपका फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो आप हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में मूव कर सकते हैं। ये आपको नेशनल प्रोटेक्शंस दी गई हैं। इसी तरह से एक और इदारा है पाकिस्तान के अंदर जो कि 2012 के अंदर बनाया गया, National Commission of Human Rights. National Commission of Human Rights 2012 में बनाया गया और बाकायदा अब तो ये एक इंडिपेंडेंट एक मिनिस्ट्री है जिसमें हमारे जो मिनिस्टर हैं डॉक्टर शीरीं मज़ारी इसको लीड कर रही हैं। और इसमें इंडिविजुअल कंप्लेंट सिस्टम है कि अगर सिटी पाकिस्तान के सिटीजन्स को किसी भी किस्म का कोई ह्यूमन राइट का प्रॉब्लम है या उनका वायलेट हो रहा है तो वो इंडिविजुअल उनकी वेबसाइट के ऊपर कंप्लेंट भी कर सकते हैं।
ये था हमारी national protection of human rights. उम्मीद करता हूँ कि मैंने इस टॉप इतने बड़े टॉपिक को समराइज़ करने की कोशिश की है। इस पर बहुत सारे डिस्कशंस, बहुत सारे इश्यूज और भी इन डिटेल डिस्कस हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैंने आपसे पहले कहा कि मैं एक बेसिक लेवल की वीडियो बना रहा हूँ तो मैंने कोशिश किया कि मैं इसको समराइज़ कर सकूँ। Thank you very much.